यदि किसी ने कहा कि न, तुमने किसी के जान को जाते हुए देखा है, वो देखो मुझसे रूठ के मेरी जान जा रही है। एक कॉमन पान वाला, रिक्शे वाला, एक शायर, एक महबूबा, एक आशिक, एक उस्ताद, हर एक को लगेगा वाह यार क्या ये तो यमक अलंकार है, यहाँ पे जान जान का भी क्या इस्तेमाल हुआ है। और सीधी सी बात है और कितनी गहरी बात है, सब कुछ कह दिया गया। हर एक को अपनी बात लगे। जब भी वो मैं कहूँ, चाहे वो मैं धार्मिक पदों की बात करूँ, सूफी संतों की यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे मैं श्रृंगार की बात करूँ, जब तक किसी को ये ना लगे कि ये तो लोकहित। आप छोटी सी चीज है, सोहर गाते हैं हमारे यहाँ। सोहर में क्यों सोहर लोकप्रिय थे? क्योंकि वो दूसरे की कामना थी। कभी कोई माँ अपने बच्चे के लिए नहीं गाती थी, पड़ोसन गाती थी, आस पड़ोस की आकर के दूसरी सासें गाती थी। और गाने कितने सोहर लिखे गए, जुबान पे क्या है, जुग जुग जीवे रे लाला नावा, कौशल्या के भाग जागल हो। मंगल कामना ही है, स्वस्ति वाचन है शुरू में। जुग जुग जीवे, किसको नहीं अच्छा लगेगा गाना, किसको अच्छा नहीं लगेगा सुनना, जो आहिर आशीर्वाद से लोकहित जहां पर व्याप्त है, ऐसे गाने हमेशा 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 लोगों के जुबान पे रहेंगे। आप कोई भी, अ, फिल्म का गाना ले, अब मैं आपको सोचेंगे कि यहाँ लोकहित कहाँ से हो गया, मेरा मतलब लोक से है यहाँ पर, जहाँ पे लोग, इन्हीं लोगों ने ले लीना दुपट्टा हमारा मोरा, श्रृंगार का गाना है एक तरह से। अब इस पर तो यदि लेख, यदि इस पे सेमिनार हो जाए तो आजकल के साहित्यकार बोलेंगे कि तो महिला के शोषण की कहानी है। आजकल क्या फर्क, इन्हीं लोगों ने ले ली ना दुपट्टा मेरा, शोषण महिला का स्त्री पर अत्याचार हुआ है, उसका शोषण किसने किसने किया है?
तीन तीन समाज के जो जो बड़े रंगरेज है, जो बजे, जो व्यापारी है,
तीन समाज के, वो रंगरेजवा, बजजवा और दरोगा भी, सिपहिया।
जर सिपाही।
ये लेकिन ये लोक की खूबी है कि ऐसे कहा है कि आप तो जब बुढ़ापे में पहुंचते हैं तो पता चलता है अच्छा ये तो शोषण की बात थी, आप तो नाचते झूमते उसमें श्रृंगार का आनंद लेते हैं, यही जीवन है। और यही हमारे पुरखों ने बड़ी से बड़ी बात को इस ढंग से कहा। लेकिन गाना क्यों हिट हुआ? क्योंकि समाज में सबको जोड़ा है। हमरी न मानो बजजवा से पूछो, काम क्या है? अशरफी गज महंगा दिया उसने, लेकिन मैंने उससे लिया, यानी मैं उससे जुड़ी हूं, वो मुझसे जुड़ा है। बाजार में बैठी है, बाजार में गा रही है, सिपाही ने छीन लिया है। लोक है, सबको लेकर के ही चलेगा, चाहे शिकायत हो, चाहे उलाहना हो, चाहे प्रेम हो। बन्ना अब तक रहे क्यों कुंवारे, यदि गली में लोग पूछते हैं तो बन्ना जवाब देता है, मलिया के गयो मलिया न मिलो, अरे सेहरा बिन कुआरे हम रहे, सेहरा बिन कुआरे हम रहे। गलियन में गयो यारन न मिले, सहबाले बिना हम कुआरे रहे। यानी लोक नहीं है तो उसके बिना कैसा मंगल हो ही नहीं सकता। तो सब लोग शामिल होते हैं, सब गाते हैं, सब लोग शामिल हैं। अब आज क्या है? मैं, मेरी तन्हाई, मेरा एकांत, मेरा गम, मेरा धोखा, मेरा संघर्ष, मेरा एकांत, मेरा जूझना, तो भैया खुद ही पढ़ लो। ये एक बहुत बड़ा अंतर है। सब लोग पीछे उठ करके देखें, साढ़े सात सौ बरस पहले खुसरो यदि लिखते हैं काहे को ब्याही विदेश, फारसी का विद्वान लिखता है काहे को ब्याही विदेश, और उस समय लिखता है कि भैया को दीनो बाबुल महिला दो महिला, हमका दीना परदेश। ये कहने की हिम्मत तो हमारी माओ को, को नहीं थी, और आज भी हम लोग को नहीं, भले सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दे दिया हो कि बेटा बेटी बराबर है, लेकिन उन्होंने एक बेटी के मुंह से साढ़े सात सौ बरस पहले कहलाया। तो गीत वही जो जुबां पे चढ़ के बोले। खुसरो गए, कितनी अदब बदल गया, कितनी उसके बाद भाषा है, लेकिन आज भी आप भी अवध से हैं, आप भी जानते हैं कोई बेटियां डोली नहीं चढ़ती बिना इस गाने के। क्या खुसरो कह गए थे मैं गाओ? उन रिकॉर्डिंग का तो जो इतिहास है सत्तर अस्सी साल पुराना है, और आप ये भी जानते हैं धुन भी नहीं बदली, वही धुन है आज तक लोगों की जुबान पे है। क्योंकि जब वो खुसरो, हम सेव गर्ल चाइल्ड कहते हैं, लड़की बचाओ लड़की पढ़ाओ कहते हैं, खुसरो तब कह गए हम तो बाबुल तोरी बगिया की कलिया, अरे घर घर मांगी जाए, अरे लखिया बाबुल मोहे काहे को ब्याही विदेश, अरे लखिया बाबुल मोहे काहे को ब्याही विदेश।
बहुत सुंदर मालिनी जी, आपके आ, मतलब मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको सुन लिया जाए और आपकी आपके विचार तो अपनी जगह हैं ही। एक बहुत सुंदर आपने बात कही लोक में व्याप्ति की और लोक में मल्टी डायमेंशनल और मल्टी लेयर्ड स्ट्रक्चर गानों का। एक पूरी परंपरा है निर्गुण की कि हम बात करते हैं संगीत में बिल्कुल वायवीय स्तर पर, शारीरिक स्तर पर, लेकिन वो कहीं किसी और को मुखातिब है। ये दुनिया मोरे बाबुल का घर, वो दुनिया ससुराल, जाके बाबुल से नजरें कुचराऊं कैसे, या झुनरी झुलनी का रंग सांचा हमार पिया, पंचरतन की मोरी झुलनिया जो पहिरा सोई नाचा। काया की बात कर रहे हैं और झुलनी के माध्यम से बात कर रहे हैं और कहीं उसका अर्थ बनता है। सूफियात में, निर्गुण में पूरी एक रंग है और पूरा उस पर काम हुआ है। क्या आपको लगता है कि आज, मतलब मैं किसी एक पर्टिकुलर जॉनर के लिए नहीं कह रहा, लेकिन एक सामान्य ढंग से हमने अपने अर्थों को खो दिया है, उसकी अनुगूंजों को खो दिया। हम यूनी डायमेंशनल बिल्कुल फ्लैट वर्ड की कविता लिखते हैं, जो शब्द जहाँ है उसका अर्थ वहीं लुप्त हो जाता है, उसकी व्याप्ति नहीं कहीं और अर्थों में जाती, या उसमें अनुप्रास नहीं है, उसमें उत्प्रेक्षा नहीं है, उसमें बिंब नहीं है, उसमें सादृश्य नहीं है, उसमें हम कुछ ऐसा नहीं देख पाते हैं जो हम सुनते ही कनेक्ट कर लें कि नहीं ये बात तो हो रही है दरअसल इस दुनिया की, कुछ और कहा जा रहा है। ये सारी चीज़ों ने भी क्या समाज विमुख किया है कविता से?
दोमानी रचना जो आपने बोली, दोमानी रचनाओं का देखिए, ये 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 तो यही तो भारत है। हमारे यहाँ तो बहुत पहले सभी जान गए थे कि जीवन की क्षणभंगुरता, और इसीलिए जितना श्रृंगार उतना ही राग उतना ही विराग। इसीलिए झुलनी का रंग साचा हमार पिया, जब रचनाकार की जीते जी, ये तो मुझे बहुत बाद में पता चला कि चंद्रशेखर मिश्र जी ने ये रचना लिखी है। ये गली गली ऐसा लोग गाने लगे, क्योंकि आ, आपको पता है कि जो गणिकाएं भी थीं, तवाइफें भी थी, वो भी निर्गुण गा करके अपने गाने का समापन करती थी। तो ये ये सुंदर सारी मोरी मई के भइल का दई के जइबे गवन, गंगा नहाए आई सूरज पैया लागे आई मांगे आई सही मंगनवा हो राम, घूंघट खोल जब पिया मुख दिखबे करबे कौन बहनवा हो राम। ये जो हर चीज में कहीं ना कहीं विराग और नश्वरता का एहसास, ये तो भारतीय परंपरा, ये तो हमारे यहाँ मतलब सनातन परंपरा है। ये जीवन में क्षणभंगुरता का एहसास ये हर व्यक्ति को है, इसीलिए जितना श्रृंगार है उतना विराग है। और इसीलिए हर युग में हमारे यहाँ पर वो लोक के भी चाहे यदि निर्गुण रचनाएं हों, आप जितने भी देखें, यदि आप कभी मल्लाह से केवट के गीत आप सुनेंगे, उनके गीतों में एक रहस्यवाद हमेशा हमेशा होगा। आप कभी गाड़ीवान के कभी गीत सुनेंगे, रहस्यवाद होगा। आप यदि कुम्हार गीत सुनेंगे, उनके गीतों में भी होगा। तो ये कहीं ना कहीं पर सब में कबीर और ये झलकता है, क्योंकि आ, आपको पटक करके वहीं पर वापस ले आ जाता है कि हम किसके लिए किसके लिए दौड़ रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं। सारे गानों में, मतलब यहाँ पर मैं किसका उदाहरण दूं, और फिर भी उसमें मैं विषय पर वापस आऊंगी कि गीत वही जो जुबान पे चढ़ कर बोले। इसमें जैसे कबीर ने लिखा, पानी में मीन प्यासी मोहे सुन सुन आवे हासी। मीटर है, बात है, और बात में बड़ा चमत्कृत करने वाला सत्य है, रहस्यवाद है। पानी में मीन प्यासी, धोबिया जल बिन मरत पियासा। ऐसे ऐसे मुखड़े हैं किसकी जुबान पे नहीं चढ़ेंगे जो आपको मतलब बड़े से बड़ा साहित्यकार आज आप ले आइए, इतना बड़ा एक इतनी संक्षिप्त बात, इतनी संक्षिप्त मुखड़े में इतनी गहरी बात कौन है जो कह दे और लोगों को याद है।
और इसी बात को कबीर की इसी पंक्ति को लेके शैलेंद्र ने मधुमती में लिखा, मैं नदिया फिर भी मैं प्यासी, भेद ये गहरा बात जरा सी, फिर भी है क्यों बात उदासी, आजा रे परदेसी।